हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विजय। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Sudhir tutorial पर। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। आज का टॉपिक है हमारा, आज हम देखेंगे सामान्य ज्ञान के टॉपिक को, जो कि है भारत के प्रमुख अनुसंधान संस्थान, जो कि आपके हर एग्जाम में पूछा जाने वाला टॉपिक है। मेरा नाम है विजय, आइए शुरू करते हैं। उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। आइए देखते हैं आज का टॉपिक, जो कि है भारत के प्रमुख शोध संस्थान या फिर कहें अनुसंधान संस्थान। इसमें है हमारा पहला क्वेश्चन, भारतीय फिल्म एवं टेलीविज़न संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय फिल्म एवं टेलीविज़न संस्थान स्थित है पुणे, महाराष्ट्र में, जो कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। इसकी स्थापना हुई थी 1960 ईस्वी में और यह काम करता है सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के अधीन। और इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं आर माधवन। और यह संस्थान स्थित है पुणे, महाराष्ट्र में। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय विज्ञान संस्थान स्थित है बेंगलोर, कर्नाटक में, जो कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। इसकी स्थापना हुई है 27 मई 1909 को। इसके वर्तमान में जो निदेशक हैं या फिर कहें जो डायरेक्टर हैं, उनका नाम है गोविंद रंगराजन। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है राष्ट्रीय एड्स अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? यह अनुसंधान संस्थान स्थित है पुणे, महाराष्ट्र में, जो कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। इसकी स्थापना हुई है उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में और इसके जो अध्यक्ष हैं या फिर निदेशक हैं उनका नाम है शीला गोडबोले। शीला गोडबोले, जो कि राष्ट्र राष्ट्रीय एड्स अनुसंधान संस्थान की निदेशक हैं और यह संस्थान स्थित है पुणे, महाराष्ट्र में, जो कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? यह भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान स्थित है भोपाल में, भोपाल यानी मध्य प्रदेश में। इसकी स्थापना हुई है 1988 ईस्वी में और इसके निदेशक हैं डॉक्टर ए के पात्रा। भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान स्थित है हैदराबाद हैदराबाद, तेलंगाना में, जो कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है संगीत नाटक अकादमी कहाँ स्थित है? संगीत ना, नाटक अकादमी स्थित है नई दिल्ली में, जो कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। इसकी स्थापना हुई थी 31 मई उन्नीस सौ तिरपन को संगीत नाटक अकादमी की, और यह स्थित है नई दिल्ली में, यानी इसका मुख्यालय जो है या संस्थान जो है वह स्थित है नई दिल्ली में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ स्थित है? यह संस्थान स्थित है भोपाल, मध्य प्रदेश में, जो कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। और इसके वर्तमान में निदेशक जो हैं उनका नाम है डॉक्टर के रविचंद्रन। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? यह अनुसंधान संस्थान स्थित है नई दिल्ली में, जो कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है केंद्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान स्थित है कोयम्बटूर में, जो कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। इसकी स्थापना हुई थी 1912 ईस्वी में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान स्थित है राजमुंद्री में, जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारतीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान स्थित है चेन्नई, तमिलनाडु में। इसकी स्थापना हुई थी 24 अप्रैल 1948 को। भारतीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान स्थित है चेन्नई में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान स्थित है कानपुर में, जो कि यूपी का एक जिला है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान स्थित है नई दिल्ली में और इसकी स्थापना हुई थी 1875 ईस्वी में। यह काम करता है पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अधीन।
और इसका मुख्यालय स्थित है नई दिल्ली में। स्थापना जैसा कि हमने बताया अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान का हुआ था। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान स्थित है करनाल में, जो कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। इसके वर्तमान में निदेशक हैं आर आर बी सिंह। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान स्थित है देहरादून में, जो कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय लाह अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? लाह मतलब होता है गोंद या फिर राल। तो भारतीय लाह अनुसंधान संस्थान स्थित है रांची, रांची में, यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। और इसकी स्थापना हुई थी 20 सितंबर 1924 ईस्वी को भारतीय लाह अनुसंधान संस्थान का, और यह स्थित है रांची में, जो कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है केंद्रीय खनन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? केंद्रीय खनन अनुसंधान स्थित है धनबाद, झारखंड में, जो कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। इसकी स्थापना हुई थी 1946 ईस्वी में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारतीय सर्वेक्षण विभाग कहाँ स्थित है? भारतीय सर्वेक्षण विभाग स्थित है देहरादून में, जो कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। और देहरादून स्थित है उत्तराखंड में, इसलिए जो हमारा ऑप्शन नंबर बी है वह सही होगा, यानी भारतीय सर्वेक्षण विभाग स्थित है देहरादून में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारतीय मौसम वेधशाला कहाँ स्थित है? भारतीय मौसम वेधशाला स्थित है पुणे, महाराष्ट्र में, जो कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान स्थित है गांधीनगर, गुजरात में, जो कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय खगोल संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय खगोल संस्थान स्थित है बेंगलुरु, कर्नाटक में, जो कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, डीजल लोकोमोटिव वर्क्स कहाँ स्थित है? डीजल लोकोमोटिव वर्क्स स्थित है वाराणसी, उत्तर प्रदेश में, जो कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है?
केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान स्थित है नई दिल्ली में, जो कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। अगला है, केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान स्थित है लखनऊ, यूपी में, यानी लखनऊ उत्तर प्रदेश में स्थित है केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान, इसलिए ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है केंद्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? यह स्थित है नागपुर, महाराष्ट्र में, जो कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। केंद्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान स्थित है नागपुर, महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग कहाँ स्थित है? भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग स्थित है कोलकाता, जो कि पश्चिम बंगाल में स्थित है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि है राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? भारतीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र स्थित है गुड़गांव, हरियाणा में, जिसका नाम बदलकर अब कर दिया गया है गुरुग्राम, इसलिए ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान स्थित है कटक में, जो कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है रमन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? रमन अनुसंधान संस्थान स्थित है बेंगलुरु, कर्नाटक में, जो कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला स्थित है जमशेदपुर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि है कपड़ा उद्योग अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कपड़ा उद्योग अनुसंधान संस्थान स्थित है अहमदाबाद, गुजरात में, जो कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र स्थित है ट्राम्बे, मुंबई में, जो कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारतीय पेट्रोलियम संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय पेट्रोलियम संस्थान स्थित है देहरादून में, जो कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यह क्वेश्चन है, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान स्थित है नई दिल्ली में, यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है Tata Institute of Fundamental Research कहाँ स्थित है? Tata Institute of Fundamental Research स्थित है मुंबई, महाराष्ट्र में, जो कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, इंडियन सिक्योरिटी प्रेस कहाँ स्थित है? इंडियन सिक्योरिटी प्रेस स्थित है नासिक, महाराष्ट्र में, जो कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? या अनुसंधान संस्थान स्थित है मैसूर में, जो कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय विद्युत रासायनिक अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय विद्युत रासायनिक अनुसंधान संस्थान स्थित है कराईकुडी, तमिलनाडु में, जो कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है केंद्रीय यांत्रिकी इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? यह अनुसंधान संस्थान स्थित है दुर्गापुर में, जो कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण का मुख्यालय स्थित है नई दिल्ली में, जो कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है राष्ट्रीय भूभौतिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय भूभौतिकी अनुसंधान संस्थान स्थित है हैदराबाद में, जो कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। अगला है, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? आलू अनुसंधान संस्थान स्थित है शिमला में, जो कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। यदि आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। धन्यवाद।